Hello friends, very good morning. आज संडे है, तारीख देख सकते हैं आप वीडियो पे। तो फ्रेंड्स, आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो है J I B C I B कैसे करें। करना तो है, हर कोई चाहता है करना है, लेकिन करना कैसे है वो चीज़ हम आपको आज समझाएंगे। तो फ्रेंड्स, क्या होता है कि अभी हमने ये जो यूट्यूब चैनल anil kumar के नाम से बनाया है, इसमें थाउजेंड सब्सक्राइबर हो गए, थैंक्स फॉर दैट। और अभी क्या है कि बहुत सारे लोगों का J I B C I B नहीं निकला है, तो वो कोई शेम वाली बात नहीं, हो जाता है। पढ़ाई लिखाई तो करते नहीं है, फिर कैसे होगा। कुछ लोग पढ़ाई लिखाई करते हैं लेकिन पता नहीं होता कि करना क्या है, है ना। जैसे आप अगर मान लो गड्ढा खोदने लग जाओ, गड्ढा खोदने लग जाओ, कुछ लोगों का तुक्का सही लग जाता है, पानी निकल जाता है, लेकिन कुछ लोग जो गड्ढा गलत जगह खोद रहे थे तो उनको पानी कैसे निकलेगा। तो फ्रेंड्स, अभी हम जो बात करेंगे सिर्फ J I B C I B कैसे निकालें उसके लिए बात करेंगे फ्रेंड्स। और होप आप सभी ये वीडियो शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। आज संडे है तो थोड़ा एंजॉय भी करेंगे। तो फ्रेंड्स, क्या अब हम जो गलतियां कर देते हैं वो आप हमेशा जो है ध्यान रखेंगे, सो that आगे आप एग्ज़ाम में नहीं करेंगे। तो पहले फ्रेंड्स मोटिवेशन की बात करें। देखो, पहली बात तो अपने माइंड में आपने ये सेट करनी है कि आपने जे करना क्यों है। जब आपका गोल स्पेसिफिक हो जाएगा कि करना क्यों है, तो आप ऑटोमेटिकली वो काम कर डालेंगे। क्यों करना है? जे में एक इंक्रीमेंट मिलेगा और सी में कितने मिलेंगे? दो। आपकी तनख्वाह एकदम से बढ़ जाएगी, ठीक है। जो लेडीज़ें जॉब करती हैं तो उनकी काम वाले की तनख्वाह इसी से ही निकल जाएगी अगर वो J I B C I B कर लेते हैं, ठीक है। तो एक्स्ट्रा उनको खर्चा नहीं करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, मैंने इस चैनल पे पहले इंग्लिश वोकेबलरी डाला था, बहुत सारे हम वर्ड्स का मीनिंग समझते थे, इंग्लिश बोलना सीखते थे, काफ़ी हेल्पफुल वीडियोस थी, तो उस पर भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया। लेकिन उसके बाद में जो मेरे को एक लगा कि J I B C I B जो मैंने किया है तो उसके बारे में मैं आप सबको बताता हूँ कि कैसे करना है, उस पर भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया। अभी जो है कि फ्री टाइम में हम शेयर मार्केट वगैरह कर सकते हैं और करते भी हैं। ट्रेडिंग वाला नहीं करते हम लोग, सिर्फ इन्वेस्टमेंट वाला करते हैं। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं हम, जितने भी ग्रुप में हैं सारे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं। बहुत अच्छा रिटर्न आ रहा है जितने भी मैंने आज तक शेयर बताए हैं उन सबको। तो ऐसा नहीं है मैं अपनी तारीफ़ कर रहा हूँ, तो ऐसा है कि आप भी देख सकते हैं जो मैं शेयर्स बताऊंगा आपको तो वो बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग होते हैं। हो सकता है कोई कोई निकम्मा स्टॉक निकल जाए, ऐसा होता है ना क्लास में साठ बच्चे पढ़ रहे होते हैं तो दो तीन निकम्मे भी निकल जाते हैं, तो उनकी भी कुछ गलतियां होती हैं, लेकिन कई बार स्टॉक भी धोखा दे जाता है। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है। तो आज हम अपने टॉपिक पे आते हैं J I B C I B। देखो फ्रेंड्स, ऐसा है कि हमारे जो देहरादून वाला इंस्टीट्यूट है वहाँ पे भी क्लासेस चलती रहती हैं। तो अगर आप वन टू वन सेशन लेना चाहते हैं तो बहुत ही मिनिमम फीस होती है वहाँ पे। आप शनिवार इतवार की छुट्टी जब होती है आपकी, वहाँ तब क्लासेस चलती हैं, तो वहाँ पे आप ज्वाइन करके और आ सकते हैं। और अगर वीडियोस ही देखेंगे, अगर आप रिमोट एरिया में कहीं तो वीडियोस देखेंगे तो उससे भी आपका जे आई बी सी आई बी निकल जाए। मैं आपको बहुत सारे कमेंट्स और बहुत सारे व्हाट्सअप के चैट्स दिखा सकता हूँ, जहाँ की वो लोग कहते हैं कि सर हमने आपकी जस्ट वीडियो देखी थी एक दिन पेपर से पहले, क्योंकि उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस थे और वही रटे, वही वहाँ पे आ गए और हम पास हो गए। क्योंकि देखो ऐसा है, सौ में से सौ लाना टफ है, ला भी सकते हैं, लेकिन उस सौ में सौ का कोई ऐसा फ़ायदा नहीं है। आपने सिर्फ एग्ज़ाम पास करने की तरफ ध्यान देना है, that's all, ठीक है। फ्रेंड्स देखो, सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं हम जे आई बी में, जो जैसे मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं पढ़ने के लिए, तो कोई चार बार फेल हुआ हुआ है, कोई पांच बार फेल हुआ है, कोई चार साल से लगा हुआ है। तो उनको जब मैं देखता हूँ, एनालाइज करता हूँ, देखता हूँ उनके कंधे झुके हुए हैं और ये बताते हुए उनको बहुत ही शेम महसूस हो रही है कि हम चार साल से मेहनत कर रहे हैं और हमारा निकल गया। फ्रेंड्स देखो, मेहनत तो आपने सही डायरेक्शन में करी नहीं। मैंने पहले ही आपको बताया कि आपने गड्ढा ऐसी जगह खोदा जहाँ पानी निकलना ही नहीं है। और दूसरी बात यह है कि आप मोटी मोटी किताबें ले लेते हैं, उसको रटना शुरू कर देते हैं। ये सो आपने क्या करना है कि देखो, जैसे हमें क्या है कि जूस पीना है मान लीजिए संतरे का, तो वो कैसे निचोड़ना है that doesn't matter, बस सिर्फ आपको जूस से मतलब होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। चाहे आप हाथ से निचोड़ दें उसको, लेकिन आपको जूस से मतलब होना चाहिए। तो ऐसी ये कि आप मोटे मोटे किताबें कितना भी पढ़ लें तो उससे आपको कोई फ़ायदा नहीं है। जस्ट आपने जो नॉलेज, जो वहाँ पे क्वेश्चन आएगा उसका ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स एक बात तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि जे आई बी में जितने भी क्वेश्चन आते हैं सब फिफ्टी परसेंट तो रिपीटेड होते हैं, ठीक है। फिफ्टी परसेंट ऐसे होंगे नए तो क्वेश्चंस बने होंगे, लेकिन वही उसी टॉपिक से ही घूम फिर के बने होते हैं, ठीक है। एक बैसल का पार्ट जो है अभी एक दो साल से मतलब नियर अबाउट दो तीन साल से ऐड हो गया है बैसल वाला पार्ट, तो वो बच्चों को बहुत कंफ्यूज करता है, क्योंकि बैसल एक ऐसी चीज़ है जो कि थोड़ा सा ना रफ है सब्जेक्ट। तो मैंने उस पर भी वीडियो बनाने की कोशिश करी है, तो वो बहुत जल्दी आपको वीडियोस मिल जाएंगी। तो अब आगे हम बात करते हैं कि देखो, जब भी मेरे से बच्चे मिलने आते हैं तो उनके कंधे एकदम ऐसे झुके होते हैं, वो अपने आप को शेम महसूस करते हैं कि वो बोल, बोलते हुए कि हम चार साल से लगे हुए हैं और हमारा कोई फ्रूटफुल नहीं होता। तो पहले उनको मैं मोटिवेट करता हूँ कि फ्रेंड्स आप बहुत सही जगह आ गए हैं और इस बार आपका निकल जाएगा। बट होता ऐसा नहीं है, उसमें भी दो एक साल और लग जाता है उनका। कई बार हो जाता है कि देखो आदमी की इतनी फैमिली टेंशन और पर्सनल लाइफ कई बार डिस्टर्ब होती है कि आदमी अपने काम पे कंसंट्रेट नहीं करता है। तो फ्रेंड्स पहले ही जो आपको टिप देना चाहूँगा, क्या करना है आपने ना कभी भी <clears throat> रज़ाई में घुस के पढ़ाई नहीं करनी है। कई जगह बहुत ठंड होती है तो वहाँ पे तो अब एक्सेप्शन है, कुछ कह नहीं सकते। तो आपने क्या करना है कि आ, कोशिश कीजिए कि चेयर टेबल हार्डली चार पाँच हज़ार का आ जाएगा। ये सोच लेना कि एक इंक्रीमेंट थोड़ा लेट लगा, चेयर टेबल पर बैठ के पढ़ाई कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या कीजिए, जितने भी आपके आ, एक बुक आती है, मैं कोई उनकी पब्लिसिटी नहीं कर रहा हूँ, बुक बहुत ही अच्छी है। एन एस तुर्की और अरुणदीप जी की एक बुक आती है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जे की तो वो बहुत बेस्ट है। तो वो आप परचेज़ कर सकते हैं, उनके क्वेश्चन आंसर्स टिक करके उन क्वेश्चन आंसर्स को पहले एक बार पढ़ लीजिए। उससे क्या होगा कि आपको समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन किस तरह के आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट हमारा आता है न्यूमेरिकल। न्यूमेरिकल्स के लिए फ्रेंड देखो क्वेश्चंस न्यूमेरिकल में हमेशा रिपीट ही होते हैं, तो न्यूमेरिकल्स में हार्डली जो है पंद्रह बीस हैं, तो वो उनकी मैं वीडियोस पहले ही डाल चुका हूँ जे चैनल पे, और कहेंगे तो दोबारा फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। कुछ नहीं है उनमें, छोटा सा फॉर्मूला लगता है और एकदम से आपका आंसर आ जाता है, बट आपको कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। आजकल के जितने भी केस स्टडीज़ आ रही हैं, कहानियाँ बहुत लंबी लंबी लिखी होती हैं, इतना किसी के पास टाइम नहीं होता है। बस आपने क्या करना है, उसको जल्दी पढ़ के और उसका एसेंस निकालना है कि कहना क्या चाह रहा है। तो फ्रेंड्स होप ये सब टिप्स आपको हेल्प करेंगी। अभी आपने क्या करना है <clears throat> कि आपकी जो बुक्स हैं उनके पीछे, जैसे मैकमिलन की बुक है उसके पीछे आप देखेंगे पांच पांच न्यूमेरिक सॉरी न्यूमेरिकल नहीं, पांच पांच क्वेश्चंस दिए होते हैं सारे चैप्टर के। वो सारे चैप्टर आप चाहे तो एक कॉपी में अलग से लिख लीजिए और उनको रोज़ पढ़ना शुरू कर दीजिए, सो that आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा कि इस चैप्टर में कॉन्सेप्ट है क्या, आप पढ़ क्या सकते हैं उसके अंदर से, ठीक है। अभी क्या है कि आप देखेंगे कि how to read book fast, इस तरह के कोर्सेज भी कई आ गए हैं और कई बुक्स भी ऐसी आ गई हैं जो कि आपको बहुत जल्दी पढ़ना सिखाते हैं। तो अगर आप जितनी जल्दी बुक ख़त्म कर देंगे तो उतनी जल्दी आपने उस चीज़ को ग्रैस्प ग्रैस्प कर लिया है कि आपको क्या इसमें पढ़ना है, क्या समझना है, ठीक है। मैकमिनल मैकमिलन की बुक जो है थोड़ा सा रफ है, तो हमने कुछ अपने इंस्टीट्यूट के नोट्स और वीडियोस लेक्चर्स भी बनाए हैं, कुछ नोट्स भी हैं जो कि पीडीएफ पे आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल पे मिलेंगे। फ्रेंड्स इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे आप देख सकते हो, वहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप ज्वाइन कर लीजिए। अगर व्हाट्सअप नहीं ज्वाइन कर, क्योंकि पता है फ्रेंड्स क्या होता है कि आ, मेरे को दो ढाई सौ बंदे रोज़ ज्वाइन करते हैं, तो व्हाट्सअप ग्रुप में आपको पता है टू फिफ्टी सेवन से ऊपर नहीं ज्वाइन कर सकते। अब जो कोई ज्वाइन कर लेता है तो फिर उसको हटाना भी अच्छा नहीं लगता है। तो मैंने इसीलिए क्या करा है कि यूट्यूब का चैनल का भी लिंक दिया, टेलीग्राम का भी लिंक दिया है, सो that आप वहाँ ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम में बंदे कम ज्वाइन करते हैं, पता नहीं अब मेरे को रीज़न नहीं पता है, लेकिन देखो जो कंटेंट हम व्हाट्सअप पे डालते हैं, फेसबुक पे डालते हैं, यूट्यूब पे डालते हैं, तो वो उसका एक एक लिंक हम टेलीग्राम पे भी शेयर करते हैं। तो देखो बॉस ऐसा है कि ट्रेन एक ही जानी है और सवारी भी बहुत सारी है, तो आप कैसे एडजस्ट हो ही जाते हैं, कहीं ना कहीं लटक के चले ही जाते हैं, तो आपको कहीं ना कहीं लटकना पड़ेगा। क्योंकि देखो इतने ज़्यादा व्हाट्सअप ग्रुप बना के और उनको फिर संभालना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। इस टाइम पे मेरे मोबाइल में कम से कम दस पंद्रह व्हाट्सअप ग्रुप है जिनमें कि फुल हुए पड़े हैं। तो कुछ नालायक तो ऐसे हैं जस्ट मेरे को बस क्योंकि वो मेरे से पढ़े हुए हैं तो वो मेरे को बहुत लाइक करते हैं, तो इसलिए वो ज्वाइन करे रहते हैं कि सर कुछ तो इन्फॉर्मेशन मिल रही है। Thanks friends, इतना प्यार देते हैं, इतना मेरी वीडियो को लाइक करते हैं और इतना अब देखिए हज़ार से ऊपर तो सब्सक्राइबर ही हो चुके हैं।
तो बहुत मतलब ये है कि इस चैनल पे मैं बहुत ज़्यादा वीडियोस नहीं डाल पाता हूँ क्योंकि कुछ और काम भी होते हैं। कई बार ऐसा होता है इंस्टीट्यूट में पढ़ाना भी होता है, पूरे पूरे दिन वहाँ पे हम पढ़ाते हैं तो इसलिए पूरे दिन बिज़ी होते हैं। तो ये है कि आप ये काम कर सकते हैं। पहला तो देखिए मोटिवेट हुई है अपने आप को, अपने माइंड में डालिए कि जे आई बी सी आई बी आपने इस बार निकाल देना है। इस साल जो सन 2021 है आपका, ये आपका J I B C I B निकाल देना है। 2022 में आपने जो है बढ़ी हुई तीन इंक्रीमेंट लेने हैं आपने, बस अपने से कमिटमेंट कर लीजिए। अगर आपने कमिटमेंट कर ली तो आपका माइंड, सबकॉन्शियस माइंड भी कहेगा कि बस अब जे आई बी सी आई बी करके ही उठेंगे। नेक्स्ट चीज़ ये है कि जो यंगस्टर्स हैं, यंगस्टर क्या होता है कि उनको ये लगता है कि हमारे पास बहुत टाइम है, बहुत टाइम है। और अगर उनसे कुछ अगर आप डिस्कस करना चाहेंगे कि यार ऐसे नहीं ऐसे करो ये सो, तो वो कहते हैं क्या करेंगे ये अभी, जब जीना है बरसों। तो फ्रेंड्स जीना बरसों नहीं है, हमें पता नहीं है कि किस मोड़ पे हमारी डेथ हो जाए क्या हो जाए। तो इस छोटी सी लाइफ में, क्योंकि देखो इतनी बीमारियाँ आजकल चल रखी है, कोरोना हुआ, ये हुआ, सो हुआ, तो सत्तर अस्सी साल से ज़्यादा आप लोग ज़िंदा नहीं रह पाएंगे। रहेंगे तो बहुत अच्छी बात है, ऑल the best, लेकिन सत्तर अस्सी साल से ज़्यादा की लाइफ स्पैन मेरे को नहीं लगता कि अब हो पाएगी। क्यों? क्योंकि बीमारियाँ इस तरह की आ जाएंगी कि आप सोचेंगे कि इससे अच्छा तो मर जाना ही ठीक है, क्योंकि डिस्कम्फर्ट इतना हो जाएगा, मेडिकल एक्सपेंसेस बहुत बढ़ जाएंगे। तो आपने क्या करना है, हमेशा अपना गोल फोकस रखिए। जो मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें कि मैंने अनएम्प्लॉयड जो स्टूडेंट्स हैं उनको कुछ सलाह दी थी कि ऐसे कीजिए ऐसे कीजिए, तो कुछ कमेंट्स उल्टे पुल्टे भी आए हैं कि जिनमें वो बोलते हैं कि सर ऐसे तो होएगा नहीं, ये चीज़ आप प्रैक्टिकली करके दिखाओ, is it not possible. कई लोगों ने कुछ उल्टे पुल्टे कमेंट्स लिखे हैं। तो फ्रेंड्स देखो, अगर हम बहस में पड़े रहेंगे ना तो लाइफ में कहीं पे भी नहीं पहुंच पाएंगे, आपस में लड़ते रहेंगे ना तो कहीं भी नहीं पहुंच पाएंगे। बस अपना गोल सेट रखो, अपना टारगेट सेट रखो। मैं नहीं कहता कि आपका J I B C I B गोल हो सकता है, हो सकता है कि जो यंगस्टर कोई आया है, कोई एस एस सी में इनकम टैक्स ऑफिसर वगैरह बनना चाह, लेकिन घर की हालात अच्छे नहीं थे तो इसलिए उसने जो है बैंक ज्वाइन कर लिया, है ना। कई लोग होते हैं ऐसे जो कि कुछ और ही लाइन में चले जाते हैं, उनकी मजबूरी होती है। रजनीकांत जी देख लीजिए, पहले टिकट कलेक्टर थे, है ना, बसों में कंडक्टर का काम करते थे, लेकिन बाद में जो है उनको लगा कि हाँ एक्टिंग करनी चाहिए और उन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट डिवोशन दिया, तो आज कहाँ से कहाँ पहुँच गए। तो फ्रेंड्स हमें ये चीज़ ध्यान रखनी है कि हमें अपना गोल सेट पहले करना है। गोल क्या है हमारा, बस इस साल आपको जे आई बी सी आई बी कैसे भी करके निकालना है। तो फ्रेंड्स मैं नहीं कहता कि आप बारह घंटे चौदह घंटे पढ़ो, जैसे I S P C S वगैरह पढ़ते हैं। तो हम लोग भी जैसे अगर कोचिंग में पढ़ा रहे होते हैं तो ये है कि एक घंटा दो घंटा पढ़ने के बाद में थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं आधे घंटे का, सो that उससे क्या होगा कि आपका माइंड थोड़ा सा रिलैक्स होगा। और रिलैक्स होके फिर जो है नया टॉपिक पढ़ाएँगे तो आप और ज़्यादा उसको अच्छे से समझ सकते हैं। माइंड में देखो, माइंड कोई एक आपका हार्ड डिस्क या वो नहीं है जिसमें कि आप डाटा स्टोर करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं। जितना आप अपने माइंड को कूल रखेंगे और अपने टारगेट सेट रखेंगे, वो बहुत अच्छा आपका सपोर्ट करेगा। कई बार ऐसा भी होता है कि हम टेबल पर पढ़ने लगते हैं, लेकिन हमें कुछ पुरानी यादें आने लगती हैं, कुछ घर की समस्याएँ ध्यान आती है, घर की याद, जो लोग अकेला रह रहे हैं उनको घर की याद भी आने लगती है। तो फ्रेंड्स ऐसा है, जब आप पढ़ रहे हैं तो बस आपको कंसंट्रेट अपने पढ़ाई की तरफ करना है। आप फॉरगेट अबाउट द पास्ट, जो पास्ट हो चुका, आपकी गर्लफ्रेंड आपको छोड़ के जा चुकी है तो जा चुकी है भाई, आपके पास पैसे नहीं थे उसको रोकने के लिए, पैसे भी होते तो भी ना रुकती वो, क्योंकि आपकी लाइफ में नहीं, आपका लाइफ पार्टनर बनने लायक नहीं थी वो। तो यही थॉट आप रखेंगे तो आप उसको छोड़ सकते हैं। और अगर आप फालतू उन चीज़ पास्ट में कि मैं ऐसे ही कर देता, मैं ये कर लेता, मैं ये नौकरी में आता तो वो शायद मेरे पास है। तो फ्रेंड्स जो चीज़ आपकी थी नहीं तो वो आप क्यों उसके लिए परेशान हैं? आपको सिर्फ अपने गोल पे ध्यान देना है कि आपने जो चीज़ पाना है तो पाना है। वो फ्रेंड्स ये लेक्चर बहुत बड़ा नहीं होगा। तो अब हम नेक्स्ट बात करते हैं। देखो फ्रेंड्स, एक तो मैंने आपको सजेशन ये दिया कि जब आप पढ़ रहे हैं, पढ़ने पे ध्यान दीजिए, अपना मोटिवेशन हमेशा अप रखिए, चाहे कागज़ पे लिख के डाल दीजिए, जहाँ पे आप बैठ रहे हैं वहाँ सामने लिख दीजिए कि आपने जो है 2021 में जे आई बी सी आई बी निकाल देना है, अगले साल इंक्रीमेंट लेना ही लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपने एक कागज़ पे लिख के अपने ठीक आंखों के सामने रखना है जब आप पढ़ रहे हैं, सो that जब आपका कंसंट्रेशन इधर उधर डाइवर्ट होगा तो आपने सिर्फ उस पर फोकस करना है। नेक्स्ट थिंग इज़ दैट कि आपने क्या करना है, जो भी छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं हर चैप्टर के लास्ट में, मैकमिनल बुक में बहुत सारे दिए हुए हैं, तो वो आपने मगअप कर लेने हैं, वो आपको याद हो जाने चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्या चीज़ आपने करनी है, देखो न्यूमेरिकल्स आपको बहुत तंग करेंगे, क्योंकि न्यूमेरिकल्स आपको सीधे सीधे तो आएंगे नहीं कि इसकी ये ये इसकी ये वैल्यू ये वैल्यू, कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा डली होती हैं, तो एक्स्ट्रा चीज़ों को हटाना पड़ेगा, जो आपको मीनिंगफुल है वो चीज़ रख के तब आपको उसमें फॉर्मूला लगा के आंसर निकालना होगा। तो न्यूमेरिकल्स भी आपने डेली प्रैक्टिस करने हैं, तभी आप कर पाएंगे, नहीं तो नहीं। क्योंकि देखो ऐसा होगा आपके पास में टाइम बहुत कम है और हार्डली आपने दो घंटे देने हैं, सुबह एक घंटा, और अगर शाम को दे पाते हैं तो शाम को अच्छी बात है, क्योंकि शाम को कई बार होता है कुछ बैंकर्स लेट आते हैं तो शाम को नहीं दे पाते हैं, तो आपने मॉर्निंग में ही जल्दी उठ के एक दो घंटा पढ़ना है। हार्डली मैं कहता आपको एक कई बन, जो मेरे से पढ़े हुए हैं बच्चे या जो मेरे यूट्यूब वीडियोस वगैरह देखते हैं तो उनके मैं कमेंट्स दिखा सकता हूँ आपको कि हार्डली सर मैंने आपका एक घंटा रोज़ वीडियो देखा और मेरा जे आई बी निकल गया। ठीक है, तो नेक्स्ट आपने क्या देखना है कि आपने रोज़ सुबह उठ के पढ़ाई करनी है एक घंटा। ठीक है, उस एक घंटे में आपने क्या करना है, देखो जो आपके टॉपिक्स हैं उनके मैंने शॉर्ट नोट्स बना के पहले ही आपको पीडीएफ में दे चुके हैं। जिन दोस्तों को नहीं अभी तक पीडीएफ मिले तो मेरे को एक अगर आप छोटा सा व्हाट्सअप पे लिख देंगे ना तो भी मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। Eight two seven nine four seven zero seven zero two.
और ऐसा है कि देखो फ्रेंड्स, सारे चीज़ों की पीडीएफ मैं अकेले नहीं बना सकता हूँ, है ना? तो कई चीज़ें मैं नेट से डाउनलोड करके कहीं इधर से उधर से जहाँ से भी मिल रहा है तो मटेरियल मैं शेयर करता हूँ। तो उसके ऊपर आप लिखते हैं कि सर ये तो कॉपी पेस्ट है। तो फ्रेंड्स कॉपी पेस्ट नहीं है वो चीज़। <clears throat> देखो मेरी तरह कई लोग ऐसे भी हैं जो कि वॉलंटियरली भी आपको हेल्प करना चाहते हैं, तो उनके PDF notes free of cost internet पे अवेलेबल हैं। अब आप अगर ढूँढने लगेंगे तो आप शायद वो बहुत अच्छा कंटेंट ना ढूंढ पाए, तो ढूँढने ढांढने के चक्कर में आपने नहीं पढ़ना है। आपने सिर्फ क्या करना है, मेरे को व्हाट्सएप पे जो मैंने आपको नंबर बताया, नहीं तो जो लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ उस लिंक पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल पे देखेंगे ना तो कई वीडियोस मैंने मोबाइल नंबर से ही बनाई हुई हैं, सो that आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकें। नंबर मैंने आपको बता ही दिया है, तो उस नंबर पे आप अगर व्हाट्सअप मेरे को डालेंगे तो मैं आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह जो भी मेरे पास मटेरियल है या ग्रुप में ऐड कर पाऊँगा तो ग्रुप में ऐड कर दूँगा। मैंने पहले ही आपको मजबूरी बता दी है कि मैं ग्रुप में क्यों नहीं ऐड कर पाता हूँ नए लोगों को। तो उसमें ऐड होके जो आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह वो सब चीज़ मिल जाएँगे, टेलीग्राम पे भी मिल जा सकते हैं। और यूट्यूब पे वीडियोस जो आपने कब देखनी है, जब आप बिल्कुल फ्री हैं, क्योंकि कई बार क्या होगा फ्रेंड सर्कल में बैठे अगर आप वीडियोस देख रहे होंगे ना तो कई लोग आपको अजीब से देखेंगे कि यार बस तू तो और कुछ काम ना कर लियो। ये है। कई लोग ऐसा होता है कि मोटिवेशनल कुछ देख रहे होते हैं तो वो मतलब एक दूसरे का मजाक बना देते हैं कि यार तू तो सत्संगी बाबा बनने वाला, बस अब और कुछ नहीं है तेरे पीछे, <laughs> कि एक माला ले ले और कोई सी हिमालय पे चढ़ जा। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है, किसी की मोटिवेशनल बातें सुनने से और कुछ ऐसा सुनने से आप कहीं बाबा बाबा नहीं बनने वाले हैं। बट ये कि आपका माइंड को अच्छा नरिशमेंट मिलेगा, क्योंकि क्या होता है कि सारे दिन भर आप इतने नेगेटिव लोगों से इतनी नेगेटिव बातें सुनते हैं, कई बार आप जॉब में हैं तो झाड़ ऑफ बॉस भी सुनते हैं, तो माइंड वैसे ही ख़राब हुआ पड़ा होता है। तो इस चीज़ को आप इग्नोर करें, आपने सिर्फ अपना जो बेस्ट है वो देने की कोशिश करनी है। और एग्ज़ाम में कई बार क्या होता है कि पेपर इतना कई बार टफ भी आ जाता है तो आप जो है हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते हैं, तो आपने होपलेस नहीं होता है। कई बार क्या होता है कि कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने कि पहला पेपर दिया, पहला पेपर बहुत टफ आ गया, और टफ आने की वजह से क्या हुआ कि वो अगले दो पेपर भी उन्होंने छोड़ दिए, नहीं दे के आते। तो फ्रेंड्स ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप अगर दो लास्ट के दो पेपर निकाल लेते हैं तो एक पेपर बचा आपका, है ना, थोड़ा सा तो बर्डन कम हो जाएगा। तो अपने जो आपने एफर्ट्स लगाने हैं वो हंड्रेड परसेंट लगाने हैं, ना कि वन परसेंट। आपको हमेशा जो है अपना हंड्रेड परसेंट देना है, चाहे पढ़ाई के मामले में हो चाहे आपने वर्क के मामले में हो। और जब आप वर्क कर रहे हैं तो आपने घर वगैरह की नहीं सोचनी है, आपने सिर्फ वर्क ही करना है, क्योंकि मोस्ट ऑफ the times गलतियाँ इसीलिए होती हैं क्योंकि आपके माइंड में कुछ और चल रहा होता है, कभी छुट्टी का लेके चल रहा होता है तो इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि आपने जब भी कुछ काम करना है तो एकदम पॉजिटिव माइंड सेट से करना है और अपना जो भी हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं तो हंड्रेड परसेंट देना है, ठीक है। और नेक्स्ट थिंग जो मैं आपको समझाना चाहूँगा वो ये है कि देखो फ्रेंड्स, शॉर्ट नोट्स में कई बार ना कुछ क्वेश्चंस कवर अप नहीं हो पाते हैं, तो इसलिए मैंने क्या करा है कि अलग से उनका वीडियो लेक्चर बना दिया, उसमें मैंने नोट्स पूरे एक्सप्लेन कर दिए हैं। तो आपने ये वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है सो that आपके जो और बन और जो आपके फ्रेंड्स हैं तो उनको भी आपको सपोर्ट मिल सके और वो लोग भी jaiib caiib clear कर सके। देखो इन है आप एक दूसरे की हेल्प करेंगे तो आपको भी क्या होगा कि कुछ नया सीखने को मिलेगा। ज्ञान जितना बांटेंगे उतना ही बढ़ेगा, आपने उस चीज़ को छुपाना नहीं है, ठीक है। बाकी आपको यही सजेस्ट करूँगा कि एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की वीडियो आती है एन एस तूर जी की, तो वो आपने लेके उसके क्वेश्चंस मगअप कर लेना है। चाहे आज भी आप खरीद सकते हो उस बुक को, तो हार्डली वो तीन चार सौ रुपये की बुक है, ज़्यादा महंगी भी नहीं है। तो वो उसके क्वेश्चंस आप एक बार रीड आउट करो सो that आपको जो है पता लग जाएगा कि क्वेश्चन किस तरह के आते हैं। और बहुत पुराना एडिशन मत लेना क्योंकि कई बार ना सिलेबस चेंज हो जाता है तो वो फिर उसमें कवर अप नहीं होता है। हो फ्रेंड्स, ये वीडियोज़ आपको अच्छी लग रही होंगी। ऑल the best and अपने कमेंट्स ज़रूर लिखें। Thank you friends, have a nice day.